ताओ टेचिंग लेखक लावच से ताओ एक रास्ता ताओ जिसे जाना जा सके वह वास्ताव ताओ नहीं है नाम जिसे लिया जा सके वह नित्य नाम नहीं है अगर इसका नाम है तो यह अन्य वस्तुओं की तरह है नाम और रूप ही से सबी चीजों का अस्तित्व है उत्पत्ती है वास्तविक्ता को देखने के लिए इच्छाओं को त्याग दो मिथ्या को देखने के लिए इच्छाओं को रहने दो इनकी दुनों उत्पत्ती एक है इनके नाम बिन्न है फिर भी ये एक है, सोचो इस बारे में और तुम पता लगा लोगे अगर कोई चीज खुबसूरत है, तो कोई ग्रेनित भी होगी ही अगर कोई चीज अच्छी है, तो कोई बुरी भी होगी ही आप कुछ नहीं पा सकते बिना कुछ खोए अगर कोई काम मुस्किल नहीं है, तो कोई आसान भी नहीं है कुछ चीजे उपर होती है, तो कुछ चीजे नीचे होती है तुम संगित सुन रहे हो, क्योंकि यह सोर नहीं है आप प्रथम आते हो, तो कोई बाद में भी आयेगा सादूमुनी अपना काम कर लेते है बिना एक भी अंग ही लाए वे अपनी बात रख देते है बिना कोई सब्द कहे जब विपतिया आती है वे देरिये रखते है उनके पास ज्यादा कुछ नहीं होता पर जो भी कुछ होता है वे उसका उप्योप करते है वे कारिय करते हैं बिना किसी का समर्थन्चा है जब कारिय पूर्ण हो जाता है तो वे अगले कारिय की ओर चले जाते है क्योंकि वे इसके स्रेई की अपेक्सा नहीं करते हैं इसलिए उनका कारिय पूर्ण रहता है अगर आप अपनी बहुत प्रसंचा करते हैं तो लोग आपका समय खराब करेंगे आपके सामने अपना प्रभाव बनाने के लिए अगर आप चीजों को हद से ज्यादा महत्व देते हो तो आपको कोई नहीं पूछेगा अगर आप लोगों को सिर्फ प्रसंद देखने जाते हो तो तुम उनको वास्तविक्ता से परे कर रहे हो चीजों को हद से ज्यादा महत्व मत दो यह लोगों को आपसी कलाय से बचाएगा मुल्यवान चीजों को ज्यादा भाव मत दो यह लोगों को चोर बनने से बचाएगा लोगों को ज्यादा लालसा मत दो यह उनके रदे को संसे से दूर रखेगा सादुमुनी नित्त उत्व करते है लोगों के मन का संसे मीटा कर वे उसको सांथ करके और उनके रदे का द्वार खोल कर वे उनकी लालसाओं को कम करते है और उनको स्वयम पर वरोसा करना सिखाते है वे उन्हें सिखाते है भूलना जो वे अब तक जानते है और जो वे चाहते है ताकि कोई भी उनका देवज़ा फाइदा न उठा सके हर वक्त चिजों की लालसा करना बंद करो और देखो कि क्या घटित हो रहा है यहाँ पर कितनी ताओ है तुम्हें जितनी चाहिए उससे कहीं ज्यादा तुम्हें जितनी चाहिए सारी ले लो यहाँ और भी होगी तुम इसे देख नहीं सकते पर यह है, यह हम्मे सा आसपास होती है, यह कहां से आती है, यह तो पुर्वजों के भी पुर्वज प्रतित हो रही है, यह किसी का पक्स नहीं लेती, यह अच्छे बुरे का फर्क नहीं करती, इसी तरह साधो हुनी भी किसी का पक्स नहीं लेते, वे सबको एक समान समझते है जगल जो की है स्वर्ग और धर्ते के बीच में हवा की तरह है उसका आकार बदलता है पर रूप नहीं जितना यह चलती है उतनी ही यह बदलती है दमदर बात में सब्द कम होते है इसी तरह अपने उसुलों पर बने रहना चाहिए ताओ एक सास्वत रहस्य है और हर चीज़ का आरम ताओ से है यह हर किसी के अंदर है बस जरूरत है तो पहिचानने की यह कभी नहीं रूपती क्यों? क्योंकि यह कोशिस नहीं कर रही किसी चीज़ को पाने की सादूमनी स्वयम को बाद में देखते है इसलिए तो वे सबसे आगे रहते है वे चीजों पर निर्बर नहीं रहते इसलिए तो वे उन्हें रखने में सफल होते है उन्हें चिंता नहीं होती जिस पर वे नियंतर नहीं रख सकते इसलिए तो वे हम में से संतुष रहते है वे अपने को पुरी तरह से अलग रखते है इसलिए तो वे बचे रह जाते है यह इसलिए नहीं कि वो निर्सवात है इसलिए कि वे स्वयम के प्रति जागरूख है सही कार्य करना जल की तरह है यह सब के लिए अच्छा है और बैता है वहाँ बिना किसी की परवा किये जहां वह जाता है ताओ की तरह अपने पेर जमीन पर रखो और जागरुक रहो की क्या जरूरी है वहाँ रहो जब लोगों को तुम्हारी आवस्यक्ता हो कहो जिसका कुछ ताथ पर यहो हर जिसके लिए तैयार रहो करो जो तुम कर सकते हो जब उसको होना चाहिए अगर तुम प्रतिस परदा नहीं करोगे औरों के साथ तो कोई तुम्हारे साथ भी नहीं करेगा ज्यादा बरने से अच्छा है समय रहते रुख जाना अगर तुम ज्यादा पी लेते हो तो तुम नसे में दूथ हो जाओगे अगर तुम ज्यादा संपती जमा करोगे तो तुम उसके अंदर आ सकते हो जाओगे अगर तुम सिर्फ सफलता की काम ना करोगे तो और सफलता में उलत जाओगे जो तुम करना चाहते हो उसे करो फिर आगे बढ़ जाओ यही तो ताओ का रास्ता है क्या तुम पकड़ जमा सकते हो अपने आहंकार पर और अब भी ताओ पर केंद्रित रह सकते हो जो तुम करते हो अपनी जीवन सक्ति का संगर जीवन में अनुकुल सिलता पाने के लिए क्या तुम बने हो एक बच्चे की तरह क्या तुम सोयम का निरिक्षन कर सकते हो और देख सकते हो कि तुम्हारे सामने क्या है क्या तुम एक नेता हो सकते हो बीना खुद को व्यवस्थापक समझे क्या तुम समझ सकते हो जो हो रहा है और क्या उसे होने दे सकते हो क्या तुम बोल सकते हो जो तुम जानते हो और उसे समझ सकते हो जो वास्तविक है क्या तुम पोसन कर सकते हो अपने लोगों का उनको तुम्हारा कर्जदर समझे बिना वस्तुओं को रख सकते हो बिना उनने आसकत हुए कार्या कर सकते हो बिना उसके फल चाहे नेतुरतुओं कर सकते हो उकम दिये बिना यही तो सब सही करने का रास्ता है एक पहिये के अंदर ताडिया होती है पर वह एक खोखली नली के चारों तरफ घूंता है एक बरतन मिट्टी का बना होता है पर हम जल उसके अंदर रखते है एक घर इटो और लकडी से बना होता है पर हम रहते तो दिवारों के बीच की खाली जगह में है हम किसी वस्तु पर काम करते है और किसी चीज़ का इस्तिमाल करते है जो की है कुछ भी नहीं दरश्टी दुंधलाती है द्वानी बेहराती है इच्छाय रदय के साथ खेलती है और ये संसार हमारे मन के साथ पर एक सादो मुनी इन सब को देखता है और जो वास्तविक है उसी पर एकाग्र रहता है विजय होना कभी-कभी हारने जैसा बुरा भी हो सकता है आत्मविश्वास आपको उतना ही जबजोर सकता है जितना की डर इसका क्या मतलब है कि जितना कभी-कभी हारने जैसा बुरा भी हो सकता है जब तुम हारे हुए होते हो तो तुम कोशिस करके उपर उठ सकते हो लेकिन जब तुम उपर ही होते हो तो तुम जल्दी से नीचे गिरते हो हार जित की परवा मत करो और जो तुम्हें करना है उसे करो इसका क्या मतलब है कि आत्मविश्वास आपको उतना ही जगजोर सकता है चितना की डर डर आपको कई बार नुकसान देह कारिया करने से रोग देता है लेकिन अधिक आत्मविश्वास होने से आपमें गमड हो जाता है गर्व से चलो पर गमड मत करो अपनी क्षमताओं को पहचानो और तुम्हें कोई भी वापस नहीं धेकल पायेगा जो तुम कर सकते हो उसे करो बाकी सब अपने आप होता जायेगा तुम ताओं को देख नहीं सकते चाहे कितने भी ध्यान से देखो तुम उसे सुन नहीं सकते चाहे कितने भी ध्यान से सुनने की कोशिज करो तुम उसे पकड़ नहीं पाओगे चाहे कितनी भी जोड से पकड़ो इसको देखो इसका कोई आरंब नहीं है इसके साथ चलो इसका कोई अंत नहीं है पर यह है यह तुमने भी है और तुम्हारे चारो तरफ भी है वर्तमान को समझो और तुम्हें आधिकाल तक का ज्यान हो जायेगा इसे ही कहते है वक्त की पहिया प्राचिन साधुमुनी बहुती प्रभावसाली होते थे वे बहुती मगन होते थे बहुती गेरही से विचार करते थे हम इसको सब्डों में नहीं बता सकते कि वो कितने गेहन थे हम तो सिर्फ इस बारे में बाते करते है कि वे कैसे थे वे सावधान होते थे जैसे कि एक बर्फ पर चलता हुआ आदमी वे सतरक होते थे जैसे कि एक जवन दुस्मन के इलाके में होता है वे विनम्र होते थे जैसे कि एक मेहमान होता है वे तेज होते थे जैसे कि एक बर्फ पिगलती है वे समतर होते थे जैसे कि एक लकड़ी का टुकड़ा उनका मन गाटी जितना गहरा होता था और उनका रदे जरने के जल जैसा निर्मल क्या आप एसी सहजता और निर्मलता का इंतिजार कर सकते है इस संसर को समझने से पहले क्या आप कार्या करने से पहले सही समय का इंतजार कर सकते है जब आप फलकी इच्छा के बीना कार्या करते है तब आप महान कार्या करते है मन को साफ रखो, डेरिया रखो और देखो कि तुम्हारे चारो तरफ क्या घटित हो रहा है हर चीज अपनी वास्तलिक अवस्था में वापस जाती है जो कुछ भी नहीं है, सुन्य है मूल को जानने से सांती मिलती है सांती मिलने से अपने प्रयोजन का ग्यान होता है और इस ग्यान के होने से स्थिर्ता मिलती है और इस थिर्ता से आत्मद्रष्टी उत्पन होती है और हर चीज सुन्य सदस हो जाती है और वह ताओ के साथ एक हो जाती है अगर आप इसे नहीं समझते हो तो आप पहले ही गड़बल कर देते हो अपनी मंजिल तक पहुँचने से पहले अगर आप इसे समझ जाते हो तो आपको पता होता है कि क्या करना है अगर आप ताओ के अनुसार होते हो तो आपको डर नहीं होता क्योंकि आपको पता होता है कि आप कर लोगे जब सादुमनी नेत्रुतों संभलते है तो किसी को पता भी नहीं चलता कि वो मुझूद है दूसरा अच्छा नेता वो होता है जो बलाई करता है इसके बाद वो होता है जिसका डर के कारण पालन किया जाता है सबसे खरब वो है जिससे लोग नफरत करते हो लोगों की इज़तवा उन पर भरोसा करो इसी से आपको इज़त वो भरोसा मिलेगा सादों सिर्फ आदेस नहीं दे वे उनके साथ मिलकर कारिया करते है और जब कारिया पूरन हो जाता है तो सब मिलकर कहते है कि हम सब में ये कारिया किया है जब लोग ताओ का सानिद्य फो देते है तब वे बाते करने लगते हैं सही और गलत की और नियमों की जब लोग वास्तविक्ता को भूल जाते हैं तब वे प्रमानों की बात करने लगते हैं जब वे एक दुसरे का आदर नहीं करते हैं तब वे बाते सुरू करते हैं वीनमरता और सद्वाओ की जब एक राष्ट्र अस्थिर होता है तब वे देश भक्ति की बाते शुरू करते है डोंगपन छोड़ो और ग्यान का आदर करो तब लोग वास्तविक्ता को समझेंगे और खुश रहेंगे चतुर्ता को छोड़ो और मुल्यो को समझो और लोगों में आदर भाव वो प्यार होगा लालज को छोड़ो और वास्तविक लाप को समझो इससे चोरी और डकेती खत्म हो जायेगी अगर तुमसे यह संभव नहीं है तो दूसरा तरीका अपनाओ सरल बनो तता वास्तविक रहो पूरी निष्टा से अपने कार्य को करो उससे तुम्हें क्यालाब होगा यह मत सोचो एक अगर रहो और अपनी लालसओ को जाने दो अपना वक्त खरब मत करो बेकार का सोचने में तुम इस बात की चिंता क्यों करते हो कि लोग तुम से सहमत है या नहीं तुम इस बात की चिंता क्यों करते हो कि उन्हें तुम पसंद हो या नहीं तुम उन वस्तों की चिंता क्यों करते हो जो औरों के लिए हो इन सब के बारे में सोचना बंद करो लोगों को अपना काम करने दो और उन्हें खुद का आनद उठाने दो इन सब के लिए तुम क्यों चिंता करो वसंत में कोई बगीचे में जाता है कोई छट पर तहलता है लेकिन तुम इस बाद से चिंतित क्यों हो कि तुम कहीं पर नहीं गए जैसे कि एक बच्चा होता है हसना सिखने से पहले वो नहीं जानता कि कैसे हसा जाए लेकिन फिर भी वो खुश रहता है बाकी सब को इन सब में आसकत होने दो पर तुम नहीं हो रहे हो तुमको अपना मन इन सब चीजों से नहीं बरना है तुमको इन सब में नहीं फसना है किसी एक चीज़ से बंदे नहीं रहना है और लोग चतुर होते है मैं सोचता हूँ कि मैं मुर्ख हूँ और लोगों का लक्षे होता है मैं सोचता हूँ कि मैं लक्ष रहीद हूँ हवा की तरह हूँ या फिर लहरों की तरह मैं औरों की तरह नहीं हूँ मैं तो ताओ के साथ एक हूँ एक सादू मुनी ताओ पर एकागर रहता है और कुछ नहीं सिर्फ ताओ ताओ का कोई रूप नहीं है आकार नहीं है हाँ इसका कोई रूप नहीं है आकार नहीं है तब भी यह एक आकरूतिक की तरह है हाँ इसका कोई आकार नहीं है रूप नहीं है तब भी इसका एक धाचा है हाँ यह दोनली है उज्वल नहीं है फिर भी इसी के अंदर प्रकास है यही एक सास्वत सत्य है और इसी से विश्वास है आप एकागर कैसे रह सकते है एक ऐसी चीज़ पर आदी से लेकर अब तक इसे भूला नहीं गया है क्योंकि यह ऐसी ही है जब से यह संसार है तब भी तो यह हमरे साथ है मैं यह केसे जानता हूँ, इसी से ही मैं जानता हूँ, कभी-कभी हार माननी पड़ती है हमेशा जीतने के लिए, जूकना पड़ता है उचा खड़े रहने के लिए, अगर तुम ग्यान चाहते हो तो पहले अपने मन को खाली करो, अगर तुम इस दुन्या को जीतना चाहते हो पहले स्वयम को जीतो, अपने सारा दम लगा दो अपनी आखरी सास पर, तभी तुम अपने सामर्थयों को पहचान पाते हो, तुम दूर तक जाते हो, जब तुम्हारे पास पकड़ने को कुछ नहीं होता, जितना तुम इकटा करोगे, उतना ही तुम वास्तविक्ता से नहीं करता, इसलिए तो वह सबसे अलग होता है, वह अपनी क्समता का गुंगान नहीं करता, इसलिए तो वह सफल हो पाता है, उससे अपने कारिया पर गमन नहीं होता, इसलिए तो वह लंबे समय टक तिक पाता है, वह यहां किसी के साथ प्रतेश पर्दा के लिए नहीं हो हो तुमें इसका अर्थ समझा जाएगा प्रकुरूती भी से अपना दिन के लिए तुफ़ान नहीं रहता पूरे दिन के लिए अगर प्रकुरूति यह जानती है और इसे अपना दिन होता है वहताओ के खुशी मिलती है जो खुद को दुखी समझता है वह दुखी रहता है जब तुम ताओं के साथ एक होते हो ताओं तुम्हें स्विकार करती है जब तुम खुशी को अपनाते हो तो खुशी तुम्हारे लिए वहां हमने सा होती है स्वयम पर विश्वास रखो और बाकी सब भ ताकि तुम रास्ते से भटक न जाओ, खुद पर नियांत्रन सीखो, अगर तुम कुछ करना चाहते हो, खुद पर ध्यान आकर सित मत करो, अगर तुम चाहते हो लोगों का ध्यान तुम्हारी तरफ आए, कोई भी उनका आदर नहीं करता, जिनके पास हमेशा बाहाने होते है, कोई भी उनको स्रेई नहीं देता, जो हमेशा खुद ले लेते है, लोग जो अपना प्रचार खुद करते है, उनके पास देने के लिए कुछ नहीं होता, ताओ के संदर्ब में ये होते है, डोंगी और हच्चे ज्यादा रखने वाले, वे नहीं लाते कभी भी खुशियां जो लोग ताओ के साथ एक होते है, उन्हें उनका अनुसरन नहीं करना चाहिए, कुछ है जो अप्रतिभासित है, फिर भी संपुर्ण है, सास्वत है, जो दर्ती और आकास से भी पहले से है, सांत और अपार, स्थीर है, सुरुवाज से, और फिर भी मोजूद है, सभी जो लंबे समय तक रहता है, और जो लंबे समय तक रहता है, वो सुरुवाज में फिर आता है, ताओ भविय है, तर्ती और स्वर्व भी भविय है, और जो ताओ के साथ एक है, वो भी महान है, यही चार्तो इस ब्रह्मान में महान है, जो ताओ के साथ एक है, वो धर्ती के स विसाथ बारी ही हलके की उत्पत्ती का कारण है स्थीर से ही अस्थीर की उत्पत्ती है इसलिए सादूमुनी पुरा दिन चलते फुए भी अपनी मंजिल से दृष्टी नहीं हटाते, कई मनों हर चीज़े उन्हें भटकाना भी चाहती है, पर वे सांथ रहते है, एक सासक के से एक राष्टर को संभाल सकता है, बिना किसी परेशानिक है, जबकि वो इन सब लालसाओ और इच्छाओ से ग्रसित होता है, अगर वो ज्यादा उदार है, तो उसके मंत परेशानिक है, जबकि वो इन सब्सक्राइब करने के लिए, और जरूरत पढ़ने पर सभी को अंदेखा भी करने के लिए, वे चीज़ों को उप्याग बुद्धी मता के साथ करते हैं, और कुछ भी बेकार नहीं जाने देते, कुछ लोग इसे कहते हैं अपने आत्म परका का अनुसरन करना, अच्छे लोग बुरे को सिखाते हैं, क्योंकि उनमें सिखाने की एक समता होती है, होश्यारी किसी काम की नहीं होती, अगर आप अपने गूरू और बड़ों का आदर नहीं करते हो, और दूसरों के हुनर को इज़्जत नहीं देते हो, यही ताओ का सबस स्वादी हो, पर अंत वास्तविक्ता को जानते हो, तो तुम दूसरों के लिए उदाहरां प्रस्तूत करते हो, इसे करो, और तुम हमें सताओ के साथ एक होगे, तुम कुछ भी कर सकोगे, अगर तुम अच्छा ही जानते हो, पर तुम यह बुरा का भी ज्यान है, तो तुम दुनिया के लिए प्रमर स्थापित करते हो, इसे करो, और तुम हमें सताओ के अनुसर होगे, तुम फिर से कुछ भी कर सकोगे, अगर तुम मानिये हो पर फिर भी विनम रहो, और चीजों को देखते हो, जैसे की वे है, तो तुम हमें सताओ के अनुसर होते हो, और तुम्ह तुम जो चाहो वे इसके साथ नहीं कर सकते जिन्होंने इसे बदलने की कोशिस की है उन्होंने इसका विद्वन्स कर दिया है जिन्होंने इसे पाने की कोशिस की है उन्होंने इसे खो दिया है कई बार आप आगे बढ़ते है या कई बार पीछे रहते है कई बार आप खुद को बढ़ाते है या कई बार आप स्थीर रहते है कई बार आप सुद्रड होते है तो कई बार कमजोर कई बार आप उपर होते है तो कई बार नीचे होते है एक साधूमनी सद जीवन व्यतित करता है अधिकता से परहिज करते हुए ध्यान से सुनो, अगर तुम एक मुख्या बनना चाहते हो तो जो ताओ के सानिदिया में होता है वो कभी भी अपने लक्षों के लिए हिंसा का प्रयोग नहीं करता क्योंकि हिंसा हम में से बुरा ही लोटाती है उससे कुछ बुरा ही होता है यूद्व पर गई सेना अपने पिछे आसुओं के निसान छोड़ देती है और फोजों की जीत हम में सा विधवन्स करती है सादोमनी वो करते है जो होना चाहिए और बस यही वो करते है जो तुम ही करना है वो तुम करो बिना गमन और अहंकार के कारिया को पूर न करो पर फिर फल की चेस्टा मत करो जो तुम्हे करना हो करो पर खुद के फाइदे के लिए नहीं इसलिए करो कि वो होना चाहिए इसे इस तरह मत करो कि जैसा तुम सोचते हो कि यह होना चाहिए एसा करो कि जैसे इसको होना चाहिए ताकतवर अपनी सारे सक्तियां खो देता है और अपने ताओं के साथ संबंध भी अगर वह ताओं के साथ चाही नहीं होता है और वह ज्यादे समय तक नहीं टीकते और वह मूद की तरह होते है हत्यार भयावा वस्तु है और अगर तुम ताओं के साथ एक होना चाहते हो, तो उन्हें त्याग दो, एक साधूमौिनी जानता है कि सबकी उत्पती ताओं से है, और पहचानता है कि इन सब में क्या समानता है, अपने वीरोधियों के साथ वह हम्मे सा कोशिस करता है जगडे से बचने की, लेकिन जब क लोगों की हत्याय करते हैं वे ताओ के साथ अपना सानिद्य खो देते हैं जब आप एक युद्ध जितते हैं तब आप कबरों पर चलते हैं मरे हुए को सम्मान दो ताओ एक सास्वत रहश्य है यह इतना छोटा है कि तुम इसे पकड़ नहीं सकते अगर एक मुख्या ताओ क साथ एक होता है तो बाकी सब उसे निर्विरोध अपनाते हैं और हर चीस सही हो जाती है लोग सही चीज़ करते हैं बिना कुछ बताएं जब एक चीज के कई भाग किये जाते है तो उनको हर्येको एक नाम चाहता यहां पहले से ही बहुत से नाम है और बैद है फिर हमें पता होना चाहिए कि हमें कहां रुकना है इसके जानने से विपत्या नहीं आती इस ब्रह्म्हन में हर चीज़ के पास ताओ है और हर वस्तु ताओ की तरफ जाती है जैसे कि नदियों का पानी समुद्र की तरफ जाता है चीजों को जानना आपको चतुर बनाता है पर खुद को जानना आपको बुद्धिमन बनाता है और ओपर विजई होने के लिए तुम्हारे ताकतवर होना जरूरी है पर खुद को जितने के लिए तुम्हारा सामर्थिवान होना जरूरी है जब तुम्हारे पास होता है जो तुम्हें चाहिए तभी तुम सही माइने में संपन होते हो अगर तुम कभी हार नहीं मानोगे तो तुम कोई रास्ता जरूर निकाल लोगे अगर तुम अपने प्रती इमांदर रहते हो तो तुम कभी नहीं बटकोगे अगर तुम अपनी जिंदिगी में जीवन्त रहते हो तभी तुम जीते हो तावो सभी दिशाओं में है यहां हर वस्तु में है पर हर वस्तु के पास यहां नहीं है सबको इसकी जरूरत है तब भी तो यह प्रदान करती है और बदले में कुछ नहीं चाहती हर चीज ताओं से आती है पर यह अपने आपको प्रदर्शित नहीं करती यह कुछ चाहती भी नहीं और कुछ सोचती भी नहीं हर चीज ताओं के तरफ जाती है पर वह उनका स्वामी नहीं बनती इसलिए इसे हम महन भी कहते है क्योंकि यह कभी इस महन तकी इच्छा नहीं रखती यही तो इसकी महन ता है जब आप ताओं के साथ एक होते हो तब हर कोई आपका मित्र होना चाहता है जब वे आपके आसपस होते है वे खुद को सांत वा आनंदित मैसूस करते है लोगों का ध्यान आसानी से बंग हो जाता है अच्छे संगित या अच्छे भोजन द्वारा जब हम ताओ की बात करते है यहां हमें औरों के मुकबले उबाओ लगता है यहां और किसी जैसा नहीं होता नहीं उन जैसा इसका अर्थ होता है लेकिन तुम इसका कितना भी उप्योग करो यहां हम में से होती है किसी चीज को पतला करने के लिए पहले उसे खीचो उसे छोटा करने के लिए पहले उसे बढ़ाओ किसी को कमजोर बनाने के लिए पहले उसे सक्ती दो किसी चीज से पीछा चुड़ाने के लिए उसे प्रदर्शित करो किसी चीज को लेने के लिए उसे सब कुछ दे दो इसे ही कहते है सुक्षमदरष्टी मंद और कॉमल विज़ई हो जाता है तेज और सक्त से जैसे कि एक मसली को तालाप से बाहर नहीं आना चाहिए एक राजिय को अपने गुप्त हथ्यारों का प्रदर्शन नहीं करना चाहिए ताओ कभी कुछ नहीं करती फिर भी नव होने को कुछ बचता भी नहीं अगर हमारे नायक ताओ के अनुसर हो जाए तो यह दुनिया अपना देन खुद रख लेगी अगर वे फिर भी कुछ करना चाहते है तो सरल वह वास्त विक्र है सच्चे सुरुप की सरलता होने से इच्छा है नहीं होती और इच्छाओं के ना होने से सांती मिलती है और यह संसर प्रकूरती के आनुसार ही सही रास्ते पर जलता है दन्यवाद वन अन ओली ओडियो बुक्स चलिये चलते हैं अध्याई दो की तरफ जो है दवर्च्यू वह सामर्थिया ताओ तेचीं लेखक लाओ च्छे दवर्च्यू अर्थात एक अच्छे व्यक्ति को अपनी अच्छाई का ग्यान नहीं होता इसलिए ही तो वह अच्छा होता है एक मुर्ख व्यक्ति अच्छा होने का डों करता है इसलिए तो वह बुरा होता है वह अच्छे व्यक्ति कुछ नहीं करता फिर भी नव होने के लिए कुछ नहीं बचता वह मुर्ख व्यक्ति हम्मे सा किसी चीज में लगा रहता है फिर भी उससे सब कुछ अपून लगता है जब दयालू लोग कारिय करते है वे इसके परिणामों के बारे में नहीं सोचते वे हम्मे सा बस उसे करते है और उन्हें आबास होता है कि वे सही कार्य कर रहे है पर जोब लालची व्यक्ति कोई कार्य करता है तो उसे कोई कुछ नहीं कहता वे हम में सा सभी को अपने अनुसर चलने को कहता है अगर आप ताओ के सानिध्य में नहीं है तब भी आपने अच्छाई मोजूद होती है अगर आपके पास अच्छाई होती है तो आप हमेसा दयालू होते है अगर आप दयालू है तो आप हमेसा न्याई प्रिय होते है और अगर आप न्याई करते है तो कोई संचय बाकी नहीं रहता संसई केवल एक ब्रांती है विश्वास और भरोसे की और हमें हमेशा विपतियों के और ले जाता है इसलिए साधुमुनी हमेशा भरोसा रखते है जो यथार्थ है नकी जो उपरी दिखावा है फल पर नकी फूल पर सत्य है वे हमेशा वास्तविक्ता को महत्व देते है दिखावे को नहीं समय की सुरूआत से ही यह ताओ के सानिध्य में होने का मतलब है ताओ ने स्वर्ग को सुन्दर बनाया ताओ ने दर्ती को द्रड बनाया ताओ ने आत्मा को सक्ती दी ताओ ने गटिया को उपजाओ बनाया ताओ ने जीवन प्रदान किया ताओ ने सासक को अधिकार दिये ताओ के बिना स्वर्ग टै जाएगा ताओ के बिना दर्ती कम जाएगी ताओ के बिना सक्ती मीट जाएगी ताओ के बिना खेट सुख जाएगे ताओ के बिना जीवन खत्म हो जाएगा ताओ के बिना सासन खत्म हो जाएगा नम्रता हमें सक्ति देती है हमारे सासकों को भी ऐसा ही सोचना चाहिए विनम्र बिना ब्रम्हांड के क्या यही विनम्रता है? सुद्रड बनो दिखावे के पिछे मत बागो अपना प्रदर्सन मत करो तमासा मत बनाओ ताओ वापस जा रही है जहां से वो आई थी वह आगे बढ़ रही है बिना कोई कदम बढ़ाए वस्तुए जो अब है एक बार वो भी नहीं थी जब एक गुद्धिमन व्यक्ति ताओ के बारे में सुनता है वह इसके साथ एक हो जाता है जब एक साधरन व्यक्ति इसके बारे में सुनता है वह इसके साथ होने की कोशिस करता है पर फिर इसे छोड़ देता है जब एक मुर्क इसके बारे में सुनता है वह इस पर हसता है अगर वह इस पर नहीं हसे तो यह ताओ नहीं है इसलिए यहां कहा गया है ग्यान का रास्ता मंद होता है आगे बढ़ना कभी पिछे हटने जैसा लगता है आसान रास्ता मुश्किन लगता है ज्यादा समर्थिय वाले कम्जोर प्रतित होते है जो सुद्ध होते है वे आवपवित्र प्रतित होते है गहन विचार हासिय लगते है महान सक्ति कमजोर प्रतित होते है जो वास्तविक्त होती है हमें काल्पनिक ता लगती है सबसे बड़ी जगर की कोई सीमा नहीं है सबसे बड़ी प्रतिवा ऐसा लगता है जैसे कुछ नहीं करती सबसे महान आवाज को लोगों द्वारा सुना नहीं जाता सबसे महान सुन्दरता अद्रशिय है ताओ हमारे अंदर है फिर भी इसका कोई नाम नहीं है यहां हमारे तथा प्रत्यक वस्तु के लिए सामर्चे का भंडार है ताओ से एक की उत्पत्ति हुई एक से दो हुए दो से तीन और इसी तरह सब चीजों की उत्पत्ति हुई हर चीज की एक नकारत्मक प्रावडूती भी होती है जिसे हम यंग कहते है और जो सकारत्मक होती है उसे हम यंग कहते है जब ये दोनों मिलते है वही तो परम समन्वई की अवस्था है इस तरह विनमरे रहने से हमें फाइदा मिलता है और लाब जाहने से नुकसन होता है हमारे पुर्वजोन भी यही बताया है और मैं भी यही बता रहा हूँ सक्तिहीन और बेकार कहा जाना मनुस्यों को बुरा लगता है किन्तु सादुमुने अपने आपको ऐसा ही बताते है कोई खोकर पाता है तो कोई पाकर खोता है औरों ने भी यही बताया है और मैं भी फिर से यही बता रहा हूँ एक हिंसक व्यक्ति की मुद्टियों पे हिंसक होती है यह मेरी सिक्सा का सार है इस ब्रह्मान की सबसे कॉमल वस्तू काबू पा लेती है सबसे सक्त पर वह जिसमें कुछ नहीं होता पहुँच सकता है कभी भी अब मैं निस्कम कर्म का मुल्य कहता हूँ बिना सब्दों के ग्यान और बिना कर्म के कारियर यह बहुत कम को ही समझाता है क्या ज्यादा जरूरी है ख्याती या अच्छाई किसे तुम ज्यादा चाहते हो पेसे को या फिर जीवन को क्या ज़्यादा खतरनाक है हारना या जीतना अगर तुम इच्छा हो और संद्रह में पूरी तरह लिपत हो तो ये तुम्हारी जिंदगी में कठिनाई लाएंगे अगर तुम वस्तुओं का संद्रह करते हो तो तुम उन्हें एक दिन खोद होगे अगर तुम जानते हो कि तुम्हारे पास काफी है तो तुम इससे बच जाते हो अगर तुम सैयम और संतोस का अब्यास करते हो तक तुम विपतियों से मुगत रहते हो और यही सफलता का रहस्या है बड़ी सफलताय प्रतित होती है सुरू में गलतियों की तरह पर तुम बाद में उसमें सफल हो जाते हो जो चीजे पूर्ण होती है वे चीजे पहले खाली दिखती है लेकिन बाद में तुम उन पर विश्वास करने लगते हो सरल रास्ता तेड़ा लगता है और प्रतिभवन व्यक्तियों का उत्थन कठिनयों से ही होता है और सबसे बुद्धिमन व्यक्ति हम में से सांत रहते है जब सर्दी होती है तब तुम गर्म हट की तरफ जाते हो जब गर्मी होती है तब तुम ठंडा होना चाहते हो पर केसी भी परिस्थिती हो जब तुम डेरिय रखते हो तुम इस संसार को तुम्हारे लिए अपने चारों तरफ पाते हो जब यह दुनिया ताओं के साथ एक होती है गोडों का खाज जमिन को उपजाओ बनाता है जब यह दुनिया ताओं के साथ एक नहीं होती है उन्हीं गोड़ों को यूद में ले जाया जाता है अधिपत्य स्थापित करने से घातक कुछ नहीं है इच्छाओं से खतरना कुछ नहीं है लालत से बयावा कुछ नहीं है जब तुम जानते हो कि जो तुम्हारे पास है वह काफी है तब तुम्हारे पास हमेंसा काफी होता है तुम्हें अपना कमरा त्यागने की जरूरत नहीं है यह समझने के लिए कि इस संसार में क्या हो रहा है तुम्हें खिड़की के बाहर जाटने की भी जरूरत नहीं है इसके सुंदर्य का अनुभो करने के लिए जितना इसके लिए तुम बटकोगे उतना कम तुम जानोगे सादुमुनी ऐसे नहीं बटकते है वे तो जानते है वे कैवल वस्तुओं को देखते नहीं है वे उन्हे समझते हैं वे कुछ भी नहीं करते और काया भी हो जाता है हम ज्यादातर प्रयत्न करते हैं हर दिन कुछ नया सीखने का पर अगर हमें ताओं के साथ एक होना है तो हमें हर दिन इन में से कुछ नहीं कुछ भूला नहोगा त्याग न होगा हमें इन्हें तब तक त्याग न होगा जब तक कि हमारे पास कुछ न बचे और जब हमारे पास कुछ नहीं बचेगा तब हमारे काजिया पूर्ण होगा सबी घटनाओं को उनके प्रवाह के अनुसर होने दो और सब कुस तुम्हारे अनुसर हो जायेगा अगर तुम अपनी इच्छाओं को पूर्ण करने की कोशिस करते हो तो तुम कभी सफल नहीं होते सादुमनी खुद को सुनने के लिए नहीं कहते वे तो दूसरों की बातों को सुनते है वे अच्छे लोगों के साथ अच्छे होते है और गुड़े लोगों के साथ भी अच्छे होते है यह तो वास्तविक अच्छा ही है उनका भरोसमन्दों पर भरोसा होता है और जो भरोसमन्द नहीं होता उन पर भी भरोसा होता है यही तो सच्चा विश्वास है वहाँ अपने को इस दुन्या के लिए पूरी तरह न्योचावर कर देता है लोगों में विश्वास बनाने के लिए और उन्हें एक करने के लिए लोग उसको गोर से देखते है क्योंकि वह एक बच्चे की तरह आस्चे जैसे होते है जो लोग पाना चाहते हैं लंबी जिंदिगी का रहज्य वो जल्दे ही मरते है क्योंकि उनका सरीर उनकी जिंदिगी पर आधरित होता है और उनके मृत्यों के कारण पर क्योंकि वे सोचते हैं एक स्वस्त सरीर ही जिंदिगी के लिए काफी है जबकि कहा गया है एक व्यक्ति जो जिंदिगी को समझता है पूरी तरह से चल सकता है गने जंगलों में बीना डरके और युद मेदान में बीना हत्यार के बिलकुल कवच रहित जंगली जनवर और हत्यारी से मार नहीं सकते हाँ मैं जानता हूँ मैं जानता हूँ इसका क्या मतलब है वह मारा नहीं जा सकता क्योंकि वह अपने उस थूल सरीर में होता ही नहीं है हर चीज की उत्पति ताओ से होती है उनका सक्ति द्वारा पालन होता है वे तत्व की बनी होती है और वातावरन द्वारा उन्हें डाला जाता है हर चीज ताओ का आदर करती है और इसकी सक्ति को समझती है यह ऐसी ही है ताओ सबको जीवन प्रदन करती है और इसकी सक्ति इसका पोसन करती है उनका ध्यान रखती है और उनको बढ़ने में सहायता करती है उनकी रक्सा करती है और उनको सुकून देती है किसी चीज को पाओ बिना उसमें आसक्त हुए कार्य को करो गीस्वार्थ होकर नेतरुत्व करो बिना आदेस दिये यही ताओ की सक्ति का रहस्य है हर चीज की सुरुआत ताओ से होती है वह सभी की जन्नी है अगर आप मा को जानते हो तो आप बच्चो को भी जानते हो अगर आप बच्चो को जानते हो तो आपको मा का ध्यान रहता है आपको जिन्दिगी में किसी से डरने की जरूरत नहीं है चुप हो जाओ और सांत रहो और तुम्हारी जिन्दी की खुशियों से पर जाएगी अगर तुम हर वक्त कुछ न कुछ बोलते रहते हो किसी चीज में लगे रहते हो तो तुम्हारे लिए कोई उमीद नहीं है इसमें अंतर द्रश्टी चाहती है वस्तुव की सुक्समता को समझने के लिए इसमें सामर्थिय चाहता है आराम से इसके साथ डलने के लिए इस सामर्थिय का उपयोग करो अपनी अंतर ध्रष्टी को देखने के लिए और तुम्हें हमें ससान्ती मिलेगी इस रस्ते से हम ताओ के साथ एक हो सकते है अगर मेरे पास थोड़ी सी बे अंतर ध्रष्टी है तो मैं ताओ के साथ एक बनने की कोशिज करूँ गा मेरा अकेला डर इस से दूर होने का होगा यह इतना मुश्किल भी नहीं है पर लोग अपना ध्यान आसानी से इस पर से खो देते है जब राजा का कोस खजाने से बरा होता है तब उसकी प्रजा के खित खर्पतवार से ग्रसिध होते है और राजिये में भोजन की तंगी होती है आज हम देखते है अच्छी पोसाकों में सजदेजे लोगों को जो कि लालची होते है और रखते है तेज अथियार और खुद को भोगते है अच्छे खाने और मदीरादवारा उनके पास उससे कहीं अधिक होता है चितना कि उन्हें चाहिए वे तो डाकू लुटेरों की तरह है यह बिल्कुल भी ताओ का रास्ता नहीं है जब कोई चीज द्रधिता से स्थापित होती है उसे उखाड़ा नहीं जा सकता जीसे मजबूती चे पकड़ा गया होता है वो फिसल नहीं सकती यह उपादित होती है पीडी दर पीडी स्वयम को सामर्थ्य से विक्सित करो और सामर्थ्य वास्तलिक होगा अपने परिवार को विक्सित करो और संपन्नेता चारो तरफ होगी अपने गाउं को विक्सित करो और संपन्नेता ओर बढ़ेगी अपने राष्ट्र को विक्सित करो और और संपत्ता संपोन होगी संपोन ब्रह्मान को विक्सित करो और यह हर जगा होगा एक व्यक्ति को व्यक्ति की तरह देखो चैसे तुम हो एक परिवार को परिवार की तरह देखो चैसे की तुम्हारा हो एक गाउं को गाउं की तरह देखो जैसे की तुम्हारा हो एक राष्टर को राष्टर की तरह देखो जैसे की तुम्हारा हो ब्रह्मान को एक संपूर्ण ब्रह्मान की तरह देखो मैं यह सब केसे जानता हूँ बस मैं जानता हूँ अपने को ताओ के सामर्थय से बरो जैसे कि एक बच्चे में होता है उसे मदुमख्या काटती नहीं है चानवर उस पर आकरमन नहीं करते एक बच्चे की हड़ी कोमल वो कमजोर होती है तब भी उसकी पकड मजबूत होती है उसमें कभी काम नहीं भोगा होता तब भी उसमें वो उत्यजित्त होती है यह होता है क्योंकि वो बिल्कुल सुध है निर्मल है पवित्र है वो पूरा दिन रो सकता है बिना अपनी आवाज में डम खोए क्योंकि वो इस ब्रह्मधन से एक है और अगर आप इस ब्रह्म्हन से एक होते है तो आपको अंतरद्रिष्टि का ज्यान होता है अगर आपको अंतरद्रिष्टि का ज्यान होता है तो आप परम बोधित होते है यह बुद्धिमता नहीं है इस तरह से उत्तेजित होना अपने स्वास को रोकना और खुद को उसका नियंतरन करना हच से ज्यादा होना विनास का कारण होता है यह ताओ का रास्ता नहीं है वे ताओ के साथ अपना संबन खो चुके होते है और जब आप ताओ के साथ संबन अपना खो चुके होते है तो आप ज्यादे देर नहीं ठहरते हो जो जानते है वो ज्यादा बोलते नहीं है जो ज्यादा बोलते है वो जानते नहीं है चूप रहो और सांत रहो सांत रहो और चिंताओं को जाने दो लोगों के नजरों में खुद को कदर्शित मत होने दो इस ब्रम्हन के साथ एक बनो और ताओं के साथ एक बनो अगर आप ताओं के साथ सही होते है तो आपको चिंता करने की जरूरत नहीं होती है खुद की प्रसंसा की या गिन्या की भी हारने की या जीतने की भी संबन की या बेईजित्ति की भी यही तो रास्ता है सही होनेगा तुम एक राष्टर नहीं चला सकते खुद के उसलों के साथ तुम युद नहीं जीत सकते सिर्फ योजना और अनुमनों से पर तुम सुम्पूर्ण विश्व को पा सकते हो बीना कुछ किये यह कैसे जानता हूं मैं मैंने यह होते हुए देखा है जितनी ज्यदा बंदी से एक राष्टर लगादा है उतने ही असमर्थ उसके लोग बन जाते है जब एक राष्टर हत्यारों का संचय करता है तो वीपतिया ही आती है और देशों से भी और उसके लोगों से भी जब एक सासक ज्यदा चतूर और चालक बनने की कोसिस करता है तो परिस्थितियां उसके हाथों से निकल जाती है और बिगड जाती है जब वे इनको और नियम थोपकर ठिक करना चाहते है तो यह सिर्फ अप्रादों को बढ़ावा देते है एक बुद्धिमन मुखिया खुद को कहता है मैंने कुछ नहीं किया लोगोंने खुद को बदल लिया मैं तो चुप रहा था और उन्होंने खुद सही सही किया मैं तो उनके रास्ते में आया ही नहीं और उन्होंने तरप की की मैंने कुछ नहीं चाहा और वे सदा जीवन व्यतित कर रहे है जब एक राष्टा पर सोनिय तरीके से सासन किया जाता है तो लोग साधा बस सहज रहते है पर जब सरकार सत्त अब लोभी होती है तो लोग अपना समय लगाते है उसको हटाने के लिए दुख तो वह है जो सुख पर टिका हुआ है और सुख वह है जिसमें दुख छिपा हुआ है कौन जानता है कि भविश्य में क्या है सुख या दुख क्या इन में से एक भी चीज संपूर नहीं हो सकती है जिसे आज उचित समझे जाता है बाद में वह अनुचित हो जाती है सही लगने वाले आपासों में कई बार शिपी होती है बेईमानी और क्रोणा बहुत पहले से ही लोग फसे हुए है इस ब्रह्म में इसलिए साधोमनी तेज होते है पर पेने नहीं धारदार होते है पर मुकिले नहीं वे सरल होते है पर अस्वाबाविक नहीं वे सांदर होते है पर दिखावी नहीं नेतर तो सहयम और सहजदा पर आधारित होता है सहयम और सहजदा का अभ्यास करो और तुम ताओ के सामर्जय के साथ होगे अगर तुम ताओं के साथ सही होते हो तो कुछ भी नामूंकिन नहीं है तो इसकी कोई सीमा नहीं है जो तुम कर सकते हो उस समय तुम वास्तों में एक सही मुख्या होते हो और तुम इस पर ठायर पाते हो मेरे इस परामर्ष को याद रखो अगर तुम एक मुख्या होना चाहते हो द्रेड रहो जैसे जड़े जितनी गेरी होती है मिट्टी में उतनी ही मजबूत होती है यह बहुत ही गहन है तथा एक हम्मे सा रहने वाली ताओं का बुनियाद है जब एक राज्य को ताओं के नुकसान नहीं पहुंचाती और एक बुद्धिमन मुख्या की तरह वह भी कभी किसी को नुकसान नहीं पहुंचाता अगर राज्या और उसकी प्रजा किसी को भी एक दूसरे से डर नहों हो तो इससे उसका राज्य फलता फूलता है एक बड़ा राष्ट्र छोटे राज् उत्ते जित्ता के सांथ होने के लिए इस तरह एक बड़ा राष्ट्र अगर अपने आपको लचिला विनमर रखता है चोटे राज्यों को सासित करने के लिए तो वह लोगों के दिलों पर राज करता है और वे राज्ये खुद की इच्छा से उसका हिस्सा बन जाते है और जेता बन पाते है एक बड़ा राष्ट्र चाहता है सिर्फ एकता और संप्रनता अपने लोगों की जबकि एक छोटा राष्ट्र चाहता है एक बड़ा राष्ट्र का हिस्सा होना अब जब दोनों की इच्छा पूर्ण हो जाती है जो वे चाहते है इसलिए हम कह सकते हैं कि यह अच्छा होता है खुद को नीचा रखना अर्थत विनम्र और लचिला रखना हर सजी वस्तु पाती है अपनी उर्जा ताओ से अच्छे लोग ताओ की एहमियत का आदर करते है जबकि मूर्क और गमंडी नहीं करते पर ताओ उनको भी उर्जा प्रदन करती है कुछ लोग पाते हैं ताकत और ख्याती उनके विशिष्ट सब्दो द्वारा कुछ पाते हैं उनके अच्छे कर्मों द्वारा पर ताओ तो सबके लिए है सिर्फ सक्तिमान के लिए नहीं इसलिए किसी को निचा मत समझो ताओ के साथ समाविष्ट होना अच्छा होता है एक राजा बनने से या फिर धन संपन्य होने से सादुमुनी क्यों ताओ का आदर सत्कार करते है क्योंकि जब तुम ताओ के साथ होते हो तुम पाते हो जो तुम्हें चाहिए और परेशनिया तुम्हें खोज भी नहीं सकती इसलिए यही तो सबसे बड़ा सामर्थ्या है इस संसार में सांत रहो और अपने इच्छा इत्याक कर कर्म करो अपने लाब के बिना कार्य को देखो चको बिना स्वात की चाह के इसी तरह छोटे और बड़े को भी समझो और कम और जैदा को भी और जो देयालू नहीं है उसके लिए भी देयालू बनो हर दिन की जिंदिकी की कद्र करना सीखो छोटी छोटी चीजों पर ध्यान दो छोटे से सुरूवत करो फिर उसे बड़ा करते जाओ जब तुम्हें लोग परिशा नहीं यादे उन्हें जाने दो हर चीज़ को बाट कर देखो और उसके छोटे हिस्सों के रूप में कार्या पूर्ण करो इससे पहले की वो विपत्ति ना बन जाए सही तैयारी से बड़े मुश्किल कार्या भी आसानी से पूर्ण हो जाते है हर बड़ी सुरूवत छोटे-छोटे कदमों से होती है सादोमुनी ज्यादा बड़े काम की सुरूवत नहीं करते जितना की वो संभाल नहीं पाए इसलिए तो वे हर चीज़ को कर सकते है जितना तुम दे सको उससे ज्यादा का वादा मत करो और किसी कार्या को कमतर मत आको इससे तुम स्वयम ही अपनी मुश्किलों को बड़ा रहे हो सादोमुनी हमें से पहले से ही जागरुख होते है कार्या में होने वाल इबादा हो से भी इसलिए तो उन्हें उनका सामना नहीं करना पड़ता जो सांथ है उसे आसानी से दबो जा सकता है विपत्तियों को सुरू होने से पहले ही खत्म किया जा सकता है नाजुक चीज़ को आसानी से तोड़ा जा सकता है और छोटी चीजों को आसनी से खोया जा सकता है परिस्थितियों का सामना करो इससे पहले की वो विपत्ति बन जाए हर चीज को सरल रखो पहले की वो उलत जाए हर पेड पहले एक बीज होता है हर बड़ी इमारत की सुरुवत एक पत्थर से होती है कई मिलका सफर एक कदम से सुरू होता है जब आप अत्यदिक कठरता से कोशिस करते है आप अपने ही लक्षे से भटक जाते है वस्तु उसे लगाव रखोगे तो तुम्हें नुक्सन पहुंचेगे उनके खोने से सादूजन सहज होते है इसलिए तो वो कभी और सफल नहीं होते वे चीजों में आसकत नहीं होते इसलिए तो वे उन्हें कभी नहीं खोते लोग ध्यान हटा लेते है जब कारियों पुडरा होने को होता है आखरी पड़ाव को भी उतनी ही एम यद्दो चितनी की पहले कदम को दी थी और इससे तुम्हारा ध्यान नहीं बढ़केगा सादूजन इच्छाओं से मुक्त होने की सोचते है वे मुल्यों अन्वस्तूओं का संग्रह नहीं करते वे स्वयम के विश्वासों से बंदे नहीं होते वे उस पर ध्यान देते है जिसको हर किसी ने नकार दिया होता है वे इस संसर को ताओं के साथ सही होने में मदद करते है लेकिन वो किसी चीज़ को बदलने का प्रयाज भी नहीं करते पुराने समय में जब नायक ताओं के साथ सही होते थे वे लोगों को उगदेश नहीं बाटते फीरते थे वे तो बस उनके जीवन को सरल और सहज रखते थे जो आदमी सब कुछ जानता है उसे कुछ सिखाया नहीं जा सकता मुखिया जो चतुर होने की कोशिस करता है वे परिस्थितियों को बिगार देते है जो नायक चीजों को सरल रखते है वे ही उनको सही डंक सरख पाते है अगर तुम समझ गए तो तुम ताओ की राहस्य में शक्ति को समझ गए इस प्रकार की सक्ति बहुती ताकतवर होती है और बहुती गहन होती है यह होने वाली हर चीज को भेज सकती है एक समुंदर बड़ा होता है उसमें बहने वाली सेकड़ो नदियों से और वो बस इंतिजार करता है जो वो नदियां लाती है अगर एक साधू को लोगों को सही डिशा दिखानी है तो उसे विनमरता से पेस आना होगा अगर उसे उनकी अगवाई करनी है तो उनको उनके पीछे पीछे चलना होगा अगर तुम उनके अगवाई करना चाहते हो तो पता लगाओ कि वे कहां जाना चाहते है इस तरह जब वे साधू नेतुरुत्व करता है तब लोग अपने अधिकारो और अपने को दबा हुआ नहीं समझते है लोग ऐसे मुख्या को चाहते है जो उनको उत्पिरत किये बिने उनकी रक्सा करे वे हममेसा ऐसे मुख्या का साथ देते है चुकि वो मुख्या कोशिस नहीं करता किसी के साथ स्पर्दा की इसलिए कोई और भी उसके साथ स्पर्दा नहीं करता हर कोई स्वर्ग के अंदर कहता है कि मेरी ताव भव्य है तथा सबसे अलग है क्योंकि यह भव्य है इसलिए तिर यह सबसे भिन्न है अगर यह सबसे भिन्न नहीं होती तो बहुत पहले ही समाप्त हो गई होती जिन्दिगी में तीन मुल्य सबसे जरूरी है सहानु भुती या लोगों के प्रति दया भाव सहज्टा या किसी वस्तु के महत्व का समझना नम्रता या किसी के साथ स्पर्दा नहीं करने से अगर तुम लोगों से आगे होना चाहते हो तो उनको देया भाव दिखाओ जब वे तुम पर हमला करे साहनों भुतिस अपना बचाओ करो यह इस ब्रह्मान का सबसे ताकतवर बल है एक अच्छा सिपाही हिंसक नहीं होता एक अच्छा योद्धा कभी अपना आपा नहीं खोता एक महान विजेता कभी दूसरों को चुनोती नहीं देता एक अच्छा मुख्या विनम्र होता है किसी को नोकरी पर रखने का सबसे अच्छा तरीका है तुम उसके साथ रहकर काम करो यही तो सक्ति है असंगर्शित होने की इसे कहते है उन्ही की सक्ति को उप्योग में लाना इसे समझे जाता है प्रकुरुदि के साथ सही तालमिल बनाना यही तो परम वास्तरिक्ता का एक रूप है एक पुरानी फोजी कहावत है मैं एक आक्रमन का सामना करना चाहूंगा नोकी पहले उसे करना मैं एक कदम पीछे बढ़ाना चाहूंगा आगे बढ़ाने से पहले इसे कहते है बिना चले प्रगर्ति करना दुस्मन का सामना करना बिना उस पर आक्रमन किये ससक्त होना बिना वहत्या रोके जब आप अपना बचाव करते है बिना कोई बल दिखाए तो आप अपने प्रतिदोंदी को लड़ने के लिए कुछ नहीं छोड़ते अपने दुस्मन पर आक्रमन करना जो कि आपने बहुती कमतर आका था सबसे महेंगी गलती होती है जब दो सक्तियां आपस में टक्राती है तो विजेता वही होता है जो इनसे होने वाले नुकसान वो पीड़ा को समझता है मेरे ताओ के ये सब्द हासान है समझने के लिए और अभ्यास करने के लिए लेकिन फिर भी ये संसार नहीं इन्हें समझता है नहीं इनका अभ्यास करता है मेरे ताओ के इन सब्दों में सुक्ष्म सत्य विद्यमान है मेरे द्वारा किये गिये कर्म ताओ के दिखाए गए रास्ते के अनुसार है लोग यह नहीं समझते इसलिए तो वे ताओ को नहीं समझते और जितना वे ताओ को नहीं समझते है उतना ही और गुड रहस्यताव हो जाती है यही कारण है कि सादोमोनी सरल और सहज तरीके से जीते है अपने ज्यान को अपने अंदर समेटे गहराई से मिथ्या अज्यान को जानना समर्थ है ज्यान को न जानना कमजोरी है अगर कोई पीडित है पीडा से तो वह असल में पीरित नहीं है सादुमुनी पीरित नहीं होते क्योंकि वे तो इस पीडा को पीरित कहते है जब आप कोई भी भई नहीं दिखाते है तो ये ब्रह्म्हन आपको कुछ नकुछ देता है जिससे आपको सच में भई हो जब लोग आदेसों का आदर नहीं करते है तो यह एक बड़ी भूल होती है लोगों को मत सताओ और उन पर रोक मत लगाओ उन्हें होने दो जो उन्हें होना चाहिए और इससे तुम हमेशा उनके तरफ होगे सादुमुनी हमेशा सोयम को जानते है पर वे इसे किसी को प्रदर्शित नहीं करते है वे खुद को चाहते भी है पर वे जानते है कि उनके जीवन का क्या मुल्य है क्या उद्देश्य है वे इस सब को जाने देते है और जो है उस पर ध्यान लगाते है एक बहादूर और आवेशित व्यक्ति या तो मारेगा या मर जायेगा लेकिन एक बहादूर और धर्यवान व्यक्ति हम में इसा लोगों की जिंदिगी बचाने की सोचेगा अब सोचो इन में से कौन बहादूर है और कौन नुकसा अंदायक प्रकृति क्या चाहती है कौन जान पाया है इसलिए सादूमोनी परिचित होते है इस सुक्समता से और इस प्रकृति के रास्ते की गहनता से इसी तरीके से ताओ कार्या करती है यह अपने आपको बढ़ावा नहीं देती और फिर भी यह सफल हो जाती है यह चुपचप अपना काम कर लेती है और हम में सा कुछ करती है इसे आहत नहीं किया जा सकता चब यह चाहती है तब यह आती है यह कभी जल्दबाजी नहीं करती यह हम में सा समय पर आती है स्वर्क का जल बहुत बड़ा है इसमें बहुत बड़े छेट भी है फिर भी उनमें से कुछ नहीं फिसलता जब लोगों में मोद का डर नहीं रहता तब कोई कोशिश नहीं करता उन्हें मोद से डराने की अगर लोग अपनी जिंदिगी का मुल्यों समझे और अपराधियों को सजा दी जाए तो कौन हिम्मत करेगा अपराध करने की जम्मा और मृत्य तो इस प्रकृति के नियमों द्वारा यम्राज के हाथ में है जो लोग इसे नियांतरन में करना चाहते है और यम्राज से बदलना चाहते है यह तो वैसा ही है जैसे कि एक मूख्य बड़ई को लकड़ी काटने के लिए कह दिया जाए जो ऐसा करते है बड़ई को लकड़ी काटने के लिए कहते है उनके ऐसे कम ही मोके होते है जब उनके हाथों को चोट नहीं पहुंचती लोग भूखे मरते हैं क्योंकि सरकारे उन पर ज्यादा कर लगाती है लोग विद्धो ही बनते हैं क्योंकि सरकार अपने अनुसर उन्हें चलाना चाहती है वे निरर तक जिंदिगी जीते हैं क्योंकि सरकार उनसे सब कुस ले लेना चाहती है जो लोग जानते हैं जिन्दिगी को जीना वे बुद्धिमन होते हैं उनसे जो अपनी जिन्दिगी को मुल्य हीन समझते है एक बच्चे का सरीर कोमल और नाजुग होता है एक मुरुत कठोर वर रुखा होता है पेड और पोदे मुलायम और उनमे सारा सार होता है सुखी पतिया मुर्जाई और रोखी होती है अगर तुम सक्त और कड़े हो तो तुम एक मुरूत की तरह हो अगर तुम कोमल और लचीले हो तभी तुम वास्तों में जिन्दा हो जिन सिपाईयों को मरने तक का लड़ना सिखाया जाता है वे मरते है जो पेड आंदी में नहीं जुकता वह तूटता है एक महतोपून कहावत है जितनी तेजी से वे आये उतनी ही तेजी से वे गए सक्तों और ताकतवर असफल हो जाते है वीनम्रों और कमजोर जीत जाते है ताओ का सोरुप एक धनुष की प्रत्यंचा खिचने जैसा है जब बहुत जोर से खिच दिया जाता है तो उसे वापस दबाया जाता है ताकि वह तूट न जाए जब बहुत आराम से खिचा जाए तो उसे और खिचने की ज़रूरत होती है बहुत आयत को कम किया जाता है कम को फिर से बढ़ा जाता है ताओ जहां है वहाँ से वह उर्जा लेती है और जहां होनी चाहिए वहाँ बेजती है पर ज्यादे तर लोग लेते हैं उनसे जिनके पास बिलकुल भी नहीं है ताकि जिनके पास सब कुछ है उनके पास और हो सके तो इनमें से ज्यादा उदार कोन है जो ताओ के स्पर्स में होता है वे करते हैं कार्य को उसका आस्रे लिये बिना वे उसे कर लेते है और फिर आगे बढ़ जाते है वे उसका प्रदर्शन करने में विश्वास नहीं रखते जल से ज्यादा कॉमल और रचेदा कुछ भी नहीं है फिर भी समय आने पर वह बड़ी से बड़ी चट्टानों को भी कांट देता है इसी तरह एक कमजोर एक टाकतवर को हराता है और एक कोमल जीच सकता है एक सक्त पर हर कोई से जानता है तो फिर इसे अपने जीवन में क्यों नहीं अपनाता प्राचिन मुनी कहा करते थे लोगों की समस्याओं को समझो और तुम उनके मुख्या बन सकते हो इस संसार की समस्याओं को समझो और तुम एक सादू बन सकते हो कभी-कभी सत्य बोध करने वाले सब्द प्रतित होते है यथर्थ जीवन में उसका उल्टा जब दो विद्रोहियों के बिच सांतिस्थापना के बाद उनमें आपसी तनाव फिर भी बचा रहता है लोगों को बहुत कुछ देता है पर कभी किसी चीज की मांग नहीं करता इस प्रकार एक समर्ज व्यक्ति कार्या करता है बीना कुछ अपेक्सा रखे और एक और समर्ज व्यक्ति कार्या करता है हम्मेशा उनसे लाब की अपेक्सा से तावों का सोरुप बेद रही थे वह हम्मेशा किसी से भी बेद बाव नहीं करती और दयालू और विनमरे लोगों से सहानुभूती रखती है मैं हम्मेशा कलपना करता हूँ एक ऐसे छोटे से देश की जहां बहुत कम लोग रहते हो और उन्हें मसीनों की जरूरत नो हो अपना काम तेजी से करने के लिए वे अपनी जिंदीगी को गंबिरता से ले और हम्मेशा अपने घरों के पास रहे हाला कि उनके पास उनके गेरेज और उनकी नाव हो पर वे कहीं न जाए वे वहीं रहे जहां पर वे रहते हो उनके पास हथियार हो सकते है पर वे उनको छीपा कर रखते है तालों में उनके उपर बहुत कम जिम्मेदरिया हो उनको कभी अपने कारियों की सूची न बनानी पड़े याद करने के लिए कि उन्हें क्या करना है वे साधा भोजन और साधे कपड़े पहने सहज दासर रहे और हमें सा अपनी रित्ती रिवाजों को जिंदा रखे और वे बेसक पड़ोस में आपस में इतनी नजदिक रहते हो कि उन्हें कुत्तो का सोर भी सुनाई दे पर उन्हें एक दूसरे से कोई तकलिफ न हो और वे वही पर जीवन व्यतित करे और वही प्रान्त याग दे सत्य बनावटी नहीं होता है बनावटी सब्द सत्य नहीं होते है सत्य वचन कड़वे होते है मदूर वचन हमें सा सत्य नहीं होते है सिक्षित व्यक्ति हमें सा समझदर नहीं होते और हर समझदर व्यक्ति सिक्षित नहीं होता अच्छे लोग बहस नहीं करते और जो बहस करते है वो अच्छे नहीं होते सादू लोग वस्तूओं में आसक्त नहीं होते वे हम्मेसा लोगों के लिए अच्छे कार्या कर रहे होते है इसलिए उनके पास और कुछ भी होता है लोगों को डेने के लिए और वे देते है जो कुछ भी उनके पास होता है इसलिए तो उनके पास सब कुछ ज्यादा होता है अगर तुम ताओं के सानिधिया में रहना चाहते हो तो लोगों की मदद करो और उन्हें चोट मत पहुचाओ साधू लोग हम मैंसा लोगों के साथ काम करते है उनके साथ स्पर्दा नहीं करते इस पुस्तक को पुरा सुनने के लिए धन्यवाद One and Only Audio Books